आज से सत्रह साल पहले लोहिया मार्केट का शिलान्यास तत्कालीन नगर विकास राज अ, अ, मंत्री आजम खान साहब ने किया था। उस समय चेयरमैन थे लक्ष्मण गुप्ता, नगर पालिका परिषद बलिया के। सत्रह साल पहले लोहिया मार्केट का शिलान्यास हुआ, उसके बाद धीरे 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 ये इमारत बनकर तैयार होती रही, दुकान बनकर तैयार हुआ। करीब 200 से ज़्यादा दुकान बनकर तैयार है। सत्रह साल पहले इस मार्केट का शिलान्यास उस उद्देश्य से हुआ कि यहाँ के व्यवसायियों को, यहाँ के दुकानदारों को ये दुकान आवंटित की जाएगी ताकि ये दुकान प्रदेश में एक बेहतर छाप छोड़ेगा। जिले के व्यवसायियों में, खासतौर पे व्यापारियों में खुशी की लहर थी जब इस मार्केट का शिलान्यास हुआ। अब ये कब बनकर तैयार होगा, कब इसका आवंटन होगा, कब व्यवसायियों को, व्यापारियों को मिलेगा, ये तो जिला प्रशासन और ख़ासतौर पे शासन बताएगा। बीच में इसके पहले के जो जिला अधिकारी थे हरि प्रकाश शाही, हरि प्रताप शाही सॉरी, उस समय प्रयास हुआ कि इस लोहिया मार्केट का इसी हालात पे सबको आवंटित कर दिया जाए और इसको बेहतर बना के सौंप दिया जाए। दुकानों का क्रम संख्या भी लिखा गया है, आप देख सकते हैं। लेकिन अभी तक ये मार्केट नगर के जिले के व्यापारियों को नहीं सौंपा गया। कब होगा, कैसे होगा, ये प्रक्रिया में है। फिलहाल जनपद के व्यापारियों की एक उम्मीद है कि बहुत जल्दी इसका लोकार्पण होगा। अब इसमें बहुत सारे काम पड़े हुए हैं। बिल्डिंग बनकर तैयार है, दुकान बनकर तैयार है, शटर भी लगे हुए हैं और बाकायदे दुकानों पर नाम भी अंकित है। प्रशासन ने एक साल पहले इस पर तैयारी जमकर की थी, लेकिन काम आगे नहीं बढ़ सका। कब ये बनकर तैयार होगा, कब व्यापारियों के हवाले होगा, ये तो वक्त की बात है। लेकिन यदि ये जल्दी बनकर तैयार हो जाता और लोगों को मिल जाता तो ये ये एरिया गुलजार हो जाता। झाड़ खंजाड़ में तब्दील लोहिया मार्केट आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे चारों तरफ झाड़ खंजाड़ लगे हुए हैं, सिलापट भी लगा हुआ है। उस समय के जिलाधिकारी बी के मलिक थे, आजम खान साहब आए हुए थे, इसका शिलान्यास उन्होंने किया था। बार बार ये मांग उठती रही, बार बार कि इसको सौंप दिया जाए, इसको हवाले कर दिया जाए व्यापारियों को, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। कब होगा, कैसे होगा, ये तो शासन और प्रशासन तय करेगा। फिलहाल व्यापारियों के माने तो यदि जल्दी हो जाता तो इसमें मार्केट स्थापित हो जाता, लोग लोगों का आना जाना शुरू हो जाता, मार्केट भी खुल जाते, लोग अपने अपने व्यवसाय को लेकर यहाँ भरपूर अपने रोजी रोजगार के बारे में सोच सकते थे।
खासतौर पे व्यापारियों के माने तो उनकी ये कहना है कि जितना जल्दी हो सके इस लोहिया मार्केट को पूरी तरह से कंप्लीट करके उन्हें आवंटित कर दिया जाए ताकि दुकानें यहाँ लगना शुरू हो जाएं। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए UPaajkal, Baliaajkal. मैं रोशन जायसवाल इस समय लोहिया मार्केट में हूँ। नमस्कार।